दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सपा सकें दुनिया भर में कई सदियों पुरानी कुफाएं हैं जो प्राचीन होने के साथ धर्म की वज़ा से बहुत खास हैं आज हम बात करेंगे दुनिया की अलग-अलग जगाहों में बने हिंदु धर्म की कुछ प्राचीन और रहसे में कुफाओं के बारे में ये मंदर पाकिस्तान के बलोचि स्थान में हिंगोल नदी के किनारे पहाडी गुफा में स्थित है हिंगलाजमाता का ये मंदर सती देवी के 51 शक्ती पीठों में से एक है इस मंदर के महत्वा का उल्लेग कई गरंथों में भी मिलता है ये मंदर इंदोनेशिया के बाली दीपर बने कई प्राचीन मंदिरों में से एक है भगवान शंकर को समर्पित इस मंदर में तीन शिवलिंग बने हैं और देश विदेश से परियाटक इसे देखने आते हैं किसी समय मलेशिया भी एक हिंदू राश्टर हुआ करता था यहाँ पर कई प्राचीन मंदिर हैं जिनमें से एक मंदिर देवी पारवटी की बेटे भगवान मुरुगन को समर्पित है इस कुफा में भगवान मुरुगन की 43 मीटर उंची मूर्थी है और उनके जनम दिवस पर थायकुसम नामक तेवहार मनाया जाता है भगवान विश्न का ये मंदिर तामिल नाडू के महाबली पुरम में स्थित है यहां की चटाना को काट कर की गई कलागरितियां इतनी सुन्दर हैं कि इनको युनेस्को की विश्व विरासत का हिस्सा बनाया गया है मुंबाई के गेटवे आफ इंडिया से लगवथ 12 किलोमेटर तूर एलिफेंटा नामक कुफा स्थित है ये कुफाएं यहां की पहाड़ियों को काट कर बनाई गई हैं यहां लगबग साथ कुफाएं हैं जिन में से सबसे महत्वा पूर्ण है महेश मूर्ती कुफा इस कुफा में अर्धनेश्वर, भगवान शिव और रावन द्वारा कैलाश परवत को ले जाते हुए बतराज शिव की उलेखनिय च्छबियां मौजूद है इस कुफा को भी युनेस्को द्वारा वीश्व विरासत का दर्जा दिया गया है महराश्टर के औरंगाबाद जिले में 29 बुद्धिस्ट कुफाएं और कई हिंदू मंदिर मौजूद है ये कुफाएं अपनी चित्रकारी और अद्भूत मंदिरों के लिए प्रसिद है जिन में से एक कैलाश मंदिर है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसका निर्मान आज से 4000 वर्ष पहले किया गया था अमर नात की कुफा हिंदू धर्म के सबसे महत्मपूर्ण और खास तीरत स्थलों में से एक है माना जाता है कि भगवान शिव ने देवी को यहाँ पर अमर कथा सुनाई थी हजारों वर्ष पुरानी इस कुफा में आज भी बर्व का प्रक्रितिक शिवलिंग निर्मित होता है जिसका दर्शन करने के लिए हर साल यहाँ पर लाकों भगत आते हैं ये गुफा करनाटक के बादामी शेत्र मिस्थित है बादामी की चार गुफाओं में से दो गुफाएं भगवान विश्णू एक शिव और एक जैन धरम से संबंदित है पहाडों को काट कर लाल पत्थर से बनाई गई ये गुफाएं अपनी सुन्दर्ता के लिए बेहत मशूर हैं पत्थरों पर की गई नकाशियां देखने लायक हैं राजस्थान के अरावली में स्दित इसकुफा मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्मान विश्णू के अफदार भगवान परशू राम ने अपने फरसे से चट्टानों को काट कर किया था कहा जाता है कि परशू राम ने खोर तपस्या की थी जिसके बल पर उन्होंने भगवान शिव के धनुश और दिवे फरसा प्राप्त किया था 36 गड़ के सरगुजा जिले के रामगड पहाडियों में सीता बेंग और जोगी मारा नाम की दो गुफाएं हैं यहां तक पहुँचने के लिए आपको प्रकृती टैनल के रास्ते से जाना होगा 36 गड़ के पहाडी इलागों और घने जंगलों से होते हुए इन गुफाओं तक पहुँचा जा सकता है यह गुफाएं कानगर वेडी के नेशनल पार्क के पास थित हैं बिहार के गया जिले में स्थित बाराबर की दो पहाड़ियों में चार गुफाएं हैं यह गुफाएं देश की सबसे प्राचीन गुफाओं में से एक हैं जिन में हिंदू धर्म से संबंदित कई प्रसंगों और देवी देवताओं की कलाकृतियां देखने को मिलती हैं उत्रा घंड के पितार घंड में स्थित यह गुफाओं भक्तों की आस्था का मुख्य केंद्र है यह गुफा विशाल काई पहाडी के करीब दबे फीट अंदर है जो किसी आजश्चरिय से कम नहीं है कहा जाता है कि यहां पर भगवान गनेश का कटा हुआ सिर मौजूद है तो दोस्तों आप अपने विचार हमें कमेंट्स के माध्यम से जरूर पताएं अगर आपको यह विडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आपसे अगली विडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए